Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, JB chemicals की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि आज के इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। लैक्स में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम की बात करें, इस बार का इनकम है 878.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 851.8 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 766.9 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों के इनकम इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 713.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 667.9 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 644.4 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा इसके कारण प्रॉफिट में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में भी एक्सपेंस इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 164.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 183.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 122.4 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 126 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 133.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 87.6 करोड़ का प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। ईपीएस 8.06 रुपीज़ का, क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज डाउन है, है लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम इसके फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें गाइस, तो कंपनी का इनकम है 3521.4 करोड़ का, 23 में 3159 करोड़ का, जो कि इनकम में तो इंक्रीज है लेकिन एक्सपेंसेस हुआ है 2769.9 करोड़ का, 23 में 2603.9 करोड़ का एक्सपेंस भी इंक्रीज है। और मार्च 23 क्वार्टर में और जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 751.5 करोड़ का, 23 में 555 करोड़ का इंक्रीज करता हुआ देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 552.6 करोड़ का, 23 में 410.0 करोड़ का प्रॉफिट है, जो कि इंक्रीज करती हुई देखने को मिल रही है। ईपीएस 34.85 रुपीज़ का 23 से इंक्रीज किया है। तो गाइस, कंपनी का सिर्फ और सिर्फ अगर देखा जाए तो प्रॉफिट जो है सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर में डाउन हो भी इसलिए क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा किया गया था मटेरियल कॉस्ट में। यहाँ पे एक्सपेंस जो हुआ था इनमें स्टॉक इन ट्रेड के परचेज में एक्सपेंस बहुत ज़्यादा किया गया था क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, इसके कारण से प्रॉफिट डाउन था क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है, फाइनेंशियल ईयर एंडेड में भी इंक्रीज किया है। स्टैंडअलोन रिजल्ट्स में 825 करोड़ का इनकम है, पिछले क्वार्टर में 806.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 702.4 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज किया है, लेकिन एक्सपेंसेस हुआ 662 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 630 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 580.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि एक्सपेंस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में बहुत ज़्यादा है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ज़्यादा होने के कारण प्रॉफिट में डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 163 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 176.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 121.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 125.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 127.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 88.6 करोड़ का प्रॉफिट है।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम ईपीएस की बात करें तो कंपनी का ईपीएस seven point nine six rupees का क्वार्टर ऑन क्वार्टर में डाउन है, ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। तो कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाएगा तो इनकम तो बहुत अच्छी ग्रोथ हो रहा है, बट एक्सपेंसेस वो भी स्टॉक इन ट्रेड के एक्सपेंस में ज़्यादा होने के कारण क्वार्टर ऑन क्वार्टर के प्रॉफिट में थोड़ा डाउन देखने को मिला, लेकिन ईयर ऑन ईयर के प्रॉफिट इंक्रीज किया। तो ओवरऑल गाइस कंपनी अभी अच्छे रिजल्ट पेश किया। अगर हम इसके शेयर की बात करें तो कंपनी का शेयर जो है एटीन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ पे क्लोज किया था और गाइस कंपनी का रिजल्ट मार्केट क्लोज होने के बाद आया है zero point six eight percent का माइनर से फॉल देखने को मिला था। वन मंथ में वन पॉइंट टू परसेंट का प्रॉफिट है, थ्री मंथ में ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट है। तो गाइज अगर आप इसमें और वन ईयर की बात करें तो एटी वन परसेंट का प्रॉफिट। तो अगर आप इसमें एंट्री करना चाहते हैं फ्रेश एंट्री, तो गाइज आप लोग ले सकते हैं, फ्रेश एंट्री कर सकते हैं। रिजल्ट अच्छी पेश किया और इसमें शेयर में भी उतना ज़्यादा ओवर बाउट देखने को नहीं मिला। तो अब हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.